देखे friendsa शोंक को बनाने के लिए त्रि प्रिप्लाइका निंखे बेबी वुलिया हुए है यह बहुत सॉप टूल है और यहां पे मने दस नमबर के सलाई है कि time Funder चुम곡 करने नौ दूनी अठारा है तो आपने 18 लाइन के बुनाई कर लेनी है और 11 फंदे डालके 18 सलाई के बुनाई करने के बाद यहां पर आपकी 9 लाइन बनके आएगे 10 लाइन में आगे की साइट से आपने क्या करना है देखिए यहां पर 11 फंदे को तीम भागों में डिवाइट करेंगे ती पारट में हमने इसको डिवाइट करना prototypes 17 17 फिर 17 बात लेना है जो सबसे पहले नहीं है पर शब करें सकती पर इंठिक हैं तो बनाते हैं प्लाए पमीने अगे इसे उतारा ओन को अपने साइड लाके यहां पर सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाएंगे एक फंदे में स्लिप किया इसको भी काउंट करेंगे अब 16 फंदे में बनाते हैं और बीच के 17 फंदे में हमारी देखिएगा डिजाइन बनेगा बहुत इसी है और बहुत जल्दी साइड़ा रहा हमारी लाके साइड़ा में आपके 17 फंदे में बनाते हैं थे एक तेम का अंट करते हैं एक दो तीन चार पांच छीए साथ साथ दो ने शोवगे 15 फंदे के अगे दो फंदे और से बना लेते हैं 16 और 17 को छ्यवते से ख़रें इस इसे कांट करेंगे एक दो, तो तीन चार पांच छे साथ आठ नौट दस ग्यारा बारत तेरा शौदर फंदर सोलग सत्र तो सत्र फंदे हो गये आप देखिए उनकों पीछे की साइड ले जाएंगे अब सत्र फंदे को में देखिए यहां पे घटाना है दो फंदे का एक करना तो कैसे करना है यह दिखि इस फंदे को में ऐसे उतारा इसको ऐसे पलट के सलाई पर ले जाएंगे यहां पे दो फंदे का एक करेंगे सीधा देखिए दो बार हो गया फिर से देखिए यहां पे ऐसे फंदे को ऐसे ले गये और यहां पे फिर देखिए इसको में ऐसे सीधा डाला और यहां पे दो फ मैं इंथर से साद में एक आपो रलास्ट ने संत्र हमने 17 रित से पाल में सेंटर, आयदा है किया है प्रयों पालेत इसा अ इंद्र हम आप शत्र टिया इक टत रहे पाली सब्सक्राइट हुआ अधिया देखिए हमबारी यह कुछ तब यहां पर काउंट कर लेते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ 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 दुनीस सोले एक सत्रा तीन फंदे मारे आपर हो रहें देखिए इसको अमने ऐसे अलट लिया यहां पर दो फंदे का एक कर दिया करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ दू चौधा अब देखिए हमारा यहां पर सत्रा इस्ताइड हो गया और सत्रा फंदा हमारे एक दिल एक दिल एक दो तीन चार पांच press &σαad 7 18 19 11 12 13 14 15 16 17 संस्ट पंदा इस सए रोंगे साइड जात राके यहां पर देखिए हम इस सभी पंदे को उल्ट आफट बनाएंगे कि पीछे की साइड उल्टा-उल्टा बनाना है तो चलिए कि इस तल आ बनाएंगे एक फंदा इसको भी लेके हम काउंट करेंगे तो हमारा टोटल हैंपे 17 फंदे हो जाएंगे देखिए कर देखिये देखिये फ्रैंट्स हमने यहां पे 17 फंदे बना लिए अब यहां पे 17 फंदे बनाने के बद हम फिरसे वही करना आमने इसको ऐसे पलटना है और यहां पे देखिये दो फंदे कहां एक ख 이미 करेंगे फिर से इसको ऐसे फंदे का यहां खुरतने के बाद दो का एक किया, उन्हें अपर इसे दो का एक कर दिया, देखिए हम पर कौंड करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाउन, छे, साथ, तुन, शौदर, पंदर, सोर, सत्र, सत्र, सत्र फंदर है, एक फंदर यहां पर हमारा, एक श्रेट इसको मैसी बना देंगे, यह देखिए, सत्तर फंदे को मैंने ऐल्टा बना लार रहते हैं, छे, साथ, एल दो, तीम, चार, पांच, साथ, साथ, दुन,स्यदर, पंदर्र, सोर, सत्र, सेंटर में हमारे यह तो हम इंसाथ, इन पांच फंदे को एक शंद बनाएंगे, ञाया निया, यहां पर देखिए एक साथ हमने गुंदी है फिर से हम यहां पर 17 फंदे जो हमारे हैं इस साइट के इसको उल्टा उल्टा बनाएंगे चलिए इसको बना लेते हैं फिर आप उपको दिखाए देखें आगे की साइड आगे की साइड आपने क्या करना है आपके देखें सिर्फ हम 16 फंदे बनाएंगे 17 फंदे नहीं बनाएंगे देखें एक हो गया जो उतारें दो तीन चार पाद छे साथ आठ नुग दस ग्यारह 12 तेरह 14 पंदरह और 16 फंदे नहीं इस साइड का लेना है एक सेंटर का है हमारा जो तीन पांच फंदे का एक किया था एक फंदे हम इस साइड का लेंगे जो इधर का 17 है इधर का भी ले लेंगे तो 16 इधर हो जाएगा 16 इधर अब यहां पर देखें इन तीन फंदा था है यह रेखिए बाकी के फंदे को उल्टा उल्टा बनाते हैं वह एक फंदे को इधर की साइड से आगे की साइड से बना लें अब पीछे की साइड आ गया है पीछे की साइड से में सभी फंदे को बंद करना है देखिए कैसे फंदे को बंद करेंगे एक फंदा ऐचे के फंदे से इसके उपर से उतार दिया है ऐसे ही यह हमें सभी फंदे को बंद करना है देखे फ्रइंज कितना इजी यह सॉक से बहुत ही आप इसको बड़े के लिए भी बना सिते हैं यह आप अजय चा ची है अब देखिए ऐसे ही हमने सभी फंदेग यहाँ पैसे बंद करना है अब देखे फ्रैंट्स यह सॉक्स हमने यह फंदेbya फंदे को यहाँ पे बंद कर लिया है देखिए किती अच्छेत फिनिशिंग आई हुई है अब आपने इसके सिलाइ करने के लिए स्यून के लिए रोर सॉक्स को हम उल्टा करेंगे, हमने यहां से सिलाई करते हुए, यहां तक नॉर्मल सिलाई हम करेंगे, पहला हम इधर हमारा उन था, इधर की साइड हम इसकी सिलाई करते हैं, तो देखिए हम सिलाई कैसी करेंगे, यहां तक सिर्फ आपने सिलाई कर दी है, यह देखिए, यह हमने छोड़ना है जहां से हमारे फंदे गोटे हुए है इतना हमने इसको छोड़ना है इतार हम नॉर्मल सिलाई कर लेते हैं दोनों चैन को लेते हुए एक दूसरे के साथ यह देखिए तो चलिए यहां तक हम सिलाई कर लेते हैं देखिए फ्रेंड्स हमने यहां से लेके यहां तक सिलाई कर दी है इधर उन्हें आगी की साथ जहां पर दीखिए हमने यह पंदे को गटाया इसके नीचे हमने इसको गोलाई में देखिए एक एक फंदे से हम इसको अशे निकालेंगे द्यान से देखिए ना ताकि सामने हमारी नोख ना निकली रहे और अच्छी फिनिसिंगा है यह देखे फ्रेंड्स हमने इसको यहां से खीच लेना है यह यहां पर मारी देखे गुलाई सी यह देखे इसको हमने यहां पर यहां से लॉक कर देना है हमने देखे हैं पर पक्की नोट लगा दें फिर से इसको लॉक कर देंगे दाकि खुले ना है यह दागे को हम कट करेंगे देखे फ्रेंड्स इसको हम सीधा करेंगे देखे यह देखे इसको हम सीधा करेंगे इसको हमने बुलाई दिया था तो इसकी सेफ कुछ ऐसे बनके आई है जोती की तरह है इसको खुप सूरत लग रही है यह देखे अब इसको इस पर हमने आप एक बो लगाना है तो बोल्प बनाने के लिए हमने नॉर्मन सी देखिए आप छे फंदे लिया है और इसको ने देखिए एक दो तीन चार पांच है तरह देखिए दस लाइन यह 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 पीश तलाई बनाके शर पंदों का उने आप बोफ तयार कर लिया अब इसको नॉर्मन हमने देखिए इस सेंटर में सुझी ले जाके अब इसको में देखिए दो से तीन बार ऐसे लपेट दिन आप टाइट ली इसको अब यहां पे नमें से लगा देंगे देखिए इसको टक कर लेते हैं फिर दिखाए देखिए फ्रैंड्स अमने आप एक बो लगा दिया तो किती खुबसूरत लग रहे आप चाहें तो यहां पे एक सो बटन लगा सकते हैं कितनी प्यारी हों कितना इजी है तो फ्रैंट्स आपनों जरूर इसको ट्राइब करें वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक करें शेयर करें नहीं चानल को सब्स्क्राइब करें थैंक यू झाल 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 झाल